हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएँगे भारत के रहस्यमयी मंदिरों के बारे में, जहां पर हर रोज चमत्कार होते हैं, वो भी चौंका देने वाले। कौन से वे मंदिर, आइए जानते हैं उनके बारे में। दोस्तों, वीडियो को अंत तक पूरा देखना है ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना है और हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor को सब्सक्राइब भी करना है और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करना है ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला मंदिर है पद्म स्वामी मंदिर, जो कि केरल में स्थित है। यह मंदिर विष्णु भगवान का सबसे विशेष मंदिर माना जाता है। यह केरल राज्य में स्थित है और यहाँ पर हर साल करोड़ों श्रद्धालु पूजा पाठ करने के लिए आते हैं। और इस मंदिर के नीचे तीन तहखाने हैं, जिसमें से दो तहखानों को खोला जा चुका है और उनसे मिले हैं दो लाख करोड़ से भी ज्यादा का खजाना। और तीसरा तहखाना खोलने की कोशिश की गई तो बड़े-बड़े वैज्ञानिक भी इसे नहीं खोल पाए। जिस वैज्ञानिक ने इसे खोलने की कोशिश की वह हार्ट अटैक की मृत्यु से मर गया और तब से उस तहखाने को खोलने की कोशिश नहीं की गई। मंदिर का तहखाना लोहे के दरवाजे से बना हुआ है और इसकी खास बात यह है कि इसमें कोई भी ताला नहीं लगा हुआ है। वहां के लोगों का मानना है कि उसे अष्टनाग मंत्र से बंद किया गया है और नाग देवता उस तहखाने की रक्षा करते हैं और जो भी उसे खोलने की कोशिश करता है उसे वह मृत्यु दंड देते हैं। है ना कमाल की बात। दूसरा है जगन्नाथ मंदिर, जो कि पुरी में है। जगन्नाथ मंदिर उड़ीसा के पुरी शहर में मौजूद है। यह मंदिर भगवान जगन्नाथ, बलराम और देवी सुभद्रा का है। जुलाई महीने पर यहाँ पर रथ यात्रा का भव्य आयोजन किया जाता है। इस रथ की रस्सी को खींचने के लिए या फिर छूने के लिए विश्वास में लोग यहाँ आते हैं और उनका मानना है कि ऐसा करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस मंदिर के ऊपर लगा हुआ ध्वज हमेशा वायु की विपरीत दिशा में लहरता है। मंदिर के परिसर के अंदर आपको समुद्र की लहरों की कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं देती है और जैसे ही आप मंदिर परिसर से बाहर आते हैं तो आपको समुद्र की लहरों की आवाज़ सुनाई देने लगती है। जगन्नाथ मंदिर के सुहाने पर स्वर्ग का दीवार माना जाता है, इसीलिए यहाँ पर शवों को जलाया जाता है। और आप जब मंदिर से बाहर निकलेंगे तो आपको शव जलने की बदबू आएगी, पर जैसे ही आप मंदिर परिसर के अंदर जाएंगे तो बदबू गायब हो जाती है। और तीसरा मंदिर है शनिदेव मंदिर, जो कि शिंगणापुर में है। शनिदेव मंदिर बहुत ही चमत्कारी और विचित्र माना जाता है। यह एक छोटे से शिंगणापुर के गांव में स्थित है इसके पीछे एक पौराणिक कथा है। कहा जाता है कि भगवान शनिदेव ने एक गडरिये को एक लाल पत्थर दिया था और उसे जमीन पर रखकर उसका अभिषेक तेल से करने को कहा था ताकि उस गांव का भला हो सके। और तब से लोग उस पाषाण या फिर यूं कहे पत्थर का अभिषेक तेल से करते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि शनिदेव का यह मंदिर एक खुले स्थान पर है, जहां पर शनिदेव की केवल मूर्ति है। इस गांव के किसी भी घर में कोई भी दरवाजा नहीं है। यहां पर लोग अपनी अलमारी में ताला भी नहीं लगाते हैं। भगत जब आते हैं तो अपनी गाड़ियों में ताला नहीं लगाते, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि शनिदेव उनकी रक्षा करते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस गांव में एक यूके बैंक की शाखा है, जहां पर भी किसी भी प्रकार का कोई भी दरवाजा नहीं है और ना ही ताला लगाया गया है। पर फिर भी गांव में आज तक कोई भी चोरी नहीं हुई, क्योंकि इस गांव की रक्षा शनिदेव स्वयं करते हैं। तो देखा दोस्तों आपने कि भारत में कितने रहस्यमयी मंदिर है। आशा करते हैं आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको मिल सके नए नए वीडियो सबसे पहले।